Hello students, welcome to my class. आज के क्लास में हम लोग सामाजिक व्यवस्था, प्रभुत्व, सत्ता एवं कानून, social order, domination, authority and law, इस टॉपिक वाले चैप्टर का MCQ सॉल्व करने जा रहे हैं। तो आइए शुरू करते हैं। क्वेश्चन वन, धर्म पवित्र वस्तुओं से संबंधित विश्वासों और आचरणों की वह समग्र व्यवस्था है जो इस पर विश्वास करने वालों को एक नैतिक समुदाय में संयुक्त रखती है। यह किसका मत है? Option A professor Davis, B professor Bierstedt, C Davis, D Durkheim. तो इसका राइट आंसर है option D Durkheim. Question two, संविधान भारत संविधान सभा ने भारत के संविधान को कब स्वीकृत किया था? Option A 26 January 1952, B 26 January 1950, C 26 January 1948, D 26 November 1949। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी 26 जनवरी 1950। क्वेश्चन, समन्वय, नियंत्रण, अनुशासन, विकास और निर्णय, यह सब किसके कार्य बताए गए हैं? ऑप्शन ए सत्ता, बी सामाजिक व्यवस्था, सी कानून, डी ये तीनों। इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए सत्ता या अथॉरिटी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वे कानून जो राज्य में प्रचलित सभी कानूनों के ऊपर होते हैं उन्हें कहते हैं। ऑप्शन ए प्रशासकीय कानून, बी अध्यादेश, सी सार्वजनिक कानून, डी संवैधानिक कानून। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी संवैधानिक कानून।
नेक्स्ट है, कानूनों का पालन न करने पर अपराधी को डैश की भी व्यवस्था होती है। ऑप्शन है, ऑप्शन ए जुर्माना, बी कारावास, सी दंड, डी इनमें से कोई नहीं। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी दंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस विद्वान ने कहा है कि सामाजिक व्यवस्था वह स्थिति है जिसमें समाज की विभिन्न क्रिया, क्रियाशील इकाइयाँ आपस में तथा पूरे समाज के साथ एक अर्थपूर्ण ढंग से संबंधित होती है? Option A Emile Durkheim, B Karl Marx, C Marshall Jones, D Nimkoff. तो इसका राइट आंसर है option C Marshall Jones. Next है, सत्ता आदेशों का पालन करवाने की शक्ति है। सत्ता की यह परिभाषा किसने दी है? Option A Weber, B Moser, C MacIver, D Frederick. इसका राइट आंसर है option C MacIver. Next question है, सामाजिक व्यवस्था का जन्म होता है। ऑप्शन ए सामाजिक संबंधों से, बी एकाधिक व्यक्ति या कर्ताओं की पारस्परिक अंतःक्रियाओं से, सी सामाजिक संरचना से, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी एकाधिक व्यक्ति या कर्ताओं की पारस्परिक अंतःक्रियाओं से सामाजिक व्यवस्था का जन्म होता है। नेक्स्ट है, निम्न में कौन सा सामाजिक व्यवस्था का स्तर नहीं है? ऑप्शन ए धार्मिक सांस्कृतिक, बी वैधानिक राजनैतिक, सी प्रौद्योगिक आर्थिक, डी सामाजिक मनोवैज्ञानिक। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी सामाजिक मनोवैज्ञानिक। कि सामाजिक मनोवैज्ञानिक जो है वो सामाजिक व्यवस्था का स्तर नहीं होता है। नेक्स्ट है, प्रभुत्व व्यक्तियों तथा व्यवहार को नियंत्रित करने, विनियमित करने तथा निर्देशित करने की योग्यता है। यह किनका कथन है? ऑप्शन ए ऑगबर्न का, बी मैकाइवर का, सी विरस्टीड का, डी डेविस का।
इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी मैकाइवर का। नेक्स्ट, ग्राम पंचायत का निर्वाचन किस पर निर्भर करता है? ऑप्शन ए राष्ट्रपति, बी राज्यपाल, सी केंद्रीय सरकार, डी राज्य सरकार। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी राज्य सरकार। नेक्स्ट है, किस व्यवस्था में अधिकतर भूमिकाएँ अधीनस्थों अधीनस्थों द्वारा की जाती है? ऑप्शन ए सामाजिक, बी प्रशासक, सी सत्ता व्यवस्था, डी कानून व्यवस्था। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी सत्ता व्यवस्था। नेक्स्ट है, पंचों, ग्राम प्रधान, सरपंचों, धर्म देवताओं आदि को समाज में कौन सी सत्ता प्राप्त होती है? ऑप्शन ए बौद्धिक एवं कानूनी सत्ता, बी परंपरागत सत्ता, सी करिश्माई सत्ता, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी परंपरागत सत्ता। नेक्स्ट है, मानव की बाह्य क्रियाओं को नियंत्रित करने के लिए एक प्रभुता संपन्न राजनीतिक सत्ता द्वारा लागू किए गए सामान्य नियम क्या कहलाते हैं? ऑप्शन ए अधिनियम, बी सत्ता, सी कानून, डी इनमें से सभी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी कानून। नेक्स्ट है, सर्वोच्च सत्ता द्वारा दिए गए आदेश को क्या कहते हैं? ऑप्शन ए संविधान, बी नियम, सी कानून, डी इनमें से सभी। इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी कानून। नेक्स्ट है, मैक्स वेबर ने सत्ता के कितने रूपों का उल्लेख किया है? ऑप्शन ए पाँच, बी चार, सी दो, डी तीन। इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी तीन। नेक्स्ट है, सत्ता का प्रमुख कार्य क्या है? ऑप्शन ए अनुशासन एवं विकास, बी समन्वय तथा नियंत्रण, सी निर्णय, डी उपर्युक्त में से सभी। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी उपर्युक्त में से सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रादेशिक सत्ता में निचले पायदान पर हम सत्ता के किस रूप को देखते हैं?
ऑप्शन ए ग्राम पंचायत, बी संसद, सांसद, सी विधायक, डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है option A gram panchayat. Last question है, सामाजिक व्यवस्था किस प्रकार की अवधारणा है? ऑप्शन ए थोड़ी स्थिर थोड़ी गतिशील, बी स्थिर, सी गतिशील, डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी गतिशील। सामाजिक व्यवस्था एक गतिशील अवधारणा है। गतिशील क्यों है? क्योंकि समाज में परिवर्तन हमेशा होते रहता है, इसीलिए समाज की व्यवस्था में भी परिवर्तन होता है। ठीक है, तो आज के क्लास के लिए इतना ही है। अगले क्लास में हम सामाजिक परिवर्तन, उसके प्रकार, सामाजिक परिवर्तन के प्रतिमान, कारण एवं परिणाम के बारे में इस चैप्टर का हम MCQ सॉल्व करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।